हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने गुलशन क्रिएटिविटी चैनल में। तो ये देखिए, आप देखने से ही समझ गए होंगे कि ये बनाई है मैंने टिंशियों की सब्ज़ी और बिल्कुल आसान तरीके से ये टिंशी की सब्ज़ी बनाई है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। जो खाएगा वो तारीफ़ ज़रूर करेगा। तो ये देखिए, ये मैंने टिंशी ली है और सभी टिंशियों को मैंने पहले छील लिया है और इस तरह से हम इसमें से सभी टिंशियों का अंदर से इस तरह से खाली कर लेते हैं टिंशियों को। इसी तरह से टिंशियों का जो अंदर से गुदा है इसे निकाल लेते हैं, बिल्कुल साफ़ कर लेते हैं इस तरह से खाली सभी टिंशियों को। और ये बड़ी इजीली हो जाता है, किसी भी चम्मच या चाकू की मदद से आप इसे कर सकते हैं, बड़ा इजीली है इसे करना। और देखिए, सभी टिंशियों को मैं इसी प्रकार से खाली कर लेती हूँ। तो ये देखिए, और ये छोटे बड़े साइज़ की सभी टिंशियाँ मैंने ले ली हैं और सभी टिंशियाँ कच्ची हैं, सभी को मैंने साफ़ कर लिया है। और अब मैंने एक खाली बाउल लिया है, इसके अंदर डाली है एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, एक चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच लिया है मैंने लाल मिर्ची पाउडर। अगर तीखी वाली लाल मिर्ची है तो आप एक चम्मच ले सकते हैं। और आधा चम्मच ले रही हूँ मैं चाट मसाला, आप गरम मसाला भी ले सकते हैं। और मैंने ये एक चौथाई चम्मच ली है काली मिर्च का पाउडर। और मैंने दस से पंद्रह ली हैं लहसुन की कलियाँ, तीन से चार ली हैं मैंने हरी मिर्च। और हमें इसे एक मिक्सी जार में डाल के बारीक पेस्ट बनाना है, तो हम इसमें से ये थोड़ा सा जो टिंशियों का गूदा निकाला है इसे भी डाल देते हैं। तो आप देख सकते हैं मिक्सी जार में डाल के मैंने इसे पीस लिया है और अब इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। सभी को एक चम्मच की मदद से इसे मिक्स कर देते हैं और सभी टिंशियों के अंदर हम ये जो मसाला मैंने तैयार किया है इसे भर लेते हैं इस तरह से। और हम इस मसाले को जब पकाएंगे तभी भी ये नहीं निकलेगा। हम चाहे तो इसे सूखा भी पीस के भर सकते थे, लेकिन सूखा भरने से उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता सब्जी के अंदर, अच्छे से मसाला नहीं जाता है। तो इस तरह से मैं सभी टिंशियों को भर लेती हूँ। और बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और इसमें कोई झंझट भी नहीं है। तो ये देखिए, सभी टिंशियाँ भर के तैयार हो चुकी हैं। और जो मिक्सी जार में मैंने मसाला पीसा था उसमें थोड़ा पानी डाल के इसे भी इस कटोरी के अंदर मैंने निकाल लिया है। और अब लिया है मैंने दो चम्मच सरसों का तेल और एक चम्मच ली मैंने सौंफ, एक चम्मच जीरा, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इनको बारीक कट करके लिया है। हल्का सा कलर चेंज होने तक पका लेते हैं। और जो मैंने मसाला कटोरी में रखा था अब वो मसाला भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और इसे जब तक पकाना है तब तक कि मसाले से ऑयल अलग ना हो जाए, तब तक पकाना है। और अब मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको भी काट के डाल दिया है। और अब इसे ढक के हम करीब दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद में टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और जो मैंने टीनसी भर के रखी थी अब उसको भी इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे इस तरह से हिला लेते हैं। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। टीनसी के सभी तरफ मसाला लग जाना चाहिए। और अब ले रही हूँ मैं आधा चम्मच से भी कम नमक। नमक हमने पहले डाल दिया था और ये मैंने जो टमाटर डाले थे उसके लिए नमक डालना था, तो ये मैंने उसके लिए नमक डाला है। तो आप ये बात ध्यान रखें कि नमक हमने पहले डाल दिया था। और करीब मैंने तीन से चार मिनट इसे ढक के पकाया है बगैर पानी डाले। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से। और हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अभी ये पके नहीं हैं, हल्के से सॉफ्ट हुए हैं। और करीब मैं इसमें एक कप पानी डाल रही हूँ। और ग्राम से में लें तो करीब ये पचास से साठ ग्राम पानी है। और ये जो मैंने टीनसी ली है ये करीब पाँच सौ से छः सौ ग्राम टीनसी हैं। तो मैंने इसमें पचास से साठ ग्राम पानी डाला है, यानी टोटल सौ से डेढ़ सौ ग्राम पानी डलेगा इसमें। तो ये देखिए करीब मैंने दस मिनट पकाया है इसे और दस मिनट के बाद में आप देख सकते हैं तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, बिल्कुल पक के तैयार हो चुकी है। मैं आपको एक बार चेक करा देती हूँ क्योंकि ये बहुत गर्म है, तो मैं इसे एक चम्मच की मदद से दिखाती हूँ। देखिए ये बिल्कुल पक चुकी है। तो इस तरह से हम इसे मिक्स कर देते हैं और अब गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ, लेकिन हम इसे करीब दो मिनट के लिए इसी तरह से हिलाते हुए पकाते हैं। तो इसमें अगर थोड़ा बहुत पानी होगा तो वो भी अच्छे से सोख जाएगा। तो इसमें ज़्यादा पानी अच्छा नहीं लगेगा, सब्ज़ी में टेस्टी नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हैं पानी सोख चुका है। गैस का फ्लेम कर दिया मैंने ऑफ और चलिए परोस लेते हैं गर्मा गर्म। तो ये देखिए कितनी अच्छी टिंडसियों की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। आप एक बार ये Recipe बना के ट्राई करके ज़रूर देखना। और आपको मेरी ये Recipe कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हो सके उतना शेयर कीजिए दोस्तों और रिश्तेदारों में। Thank you for watching my channel. फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू Recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।